हां जी चलिए स्टार्ट करते हैं कुछ होंवर्ग चेक करने में थोड़ असा डिले हो गया था ऑफ-लाइन वाले स्टूडिंट का तो ऑन-लाइन वालों का भी अपना भी भेजिएगा जो भी कोश्चन किया है वह सारे कोश्चन इमेज क्लिक करके बेचना है भेजना है कि कैसे लिखना है तो आप सभी बच्चे नेम के साथ लिखके भेजना है चलिए कुश्चन नंबर 19 था जो कि हम कर लेते हैं एक फटा-फट से ब्रांच अकाउंट बना लेते हैं और हमारे पास ना इतना टाइम नहीं है कि कि हम चोटी चोटी चीजों में टाइम खराब कर दें ब्रांच अकाउंट स्टाप अकाउंट एक पर सवाल भी पढ़ लेते हैं पहले ठीक है कुश्चन में क्या कहता है फ्रॉम दा डिटेल गीवन आफ दा रिलेटेड पटना ब्रांच पटना का ब्रांच है फूर दा इयर एंडिड और साल के एंड का सर्थ थोड़ा और चैप्टर एक मिनिट कुश्चन करा हां कुश्चन तो करेंगे अभी बड़े सारे धेड़ सारे कुश्चन करने इसमें ऐसा नहीं है कि अभी खतम हो जाएगा तो कहता है फ्रॉम दा डिटेल गीवन बिलो आपको ब्रांच गीवन है और 31 लाज़ प्रिप्पेर ब्रांच अक्वाउंट एंड ब्रांच डेटर अकाउंट बुक्स आफकामट हैड ऑफिस क्लियर गुड्स और इन्वोईज आप देखिए सवाल के अंदर ना क्या कहता है या क्या आपको दे रखाई के 31 मार्च का डिटेल है प्रिपेर करना है आपको ब्रांच अकाउंट जब बोले ना ब्रांच अकाउंट तो यह वाला बनता है हमारा डेटर सिस्टम यह बन जाता है हमारा डेटर सिस्टम यह बन जाता है हमारा डेटर सिस्टम ठीक है ना जब ब्रांच adjustment account बोले, तो बन जाता है stock debtor system, तो पहचानना भी आना चाहिए आपको, तो ये बन गया हमारा debtor system, और आगे कहता भी है, ये debtor account बनाईए, head office के books में working note clearly show करना है, invoice कहता है के 20% on sales, sales के उपर सर 20% है, sales के उपर 20% है, ठीक है न, चलिए, कहता है stock 1 April का, तो यानि सर ये branch stock account नही बनाएंगे हम, क्या बनाएंगे हम, बताइए, यहाँ पर बनेगा हमारा branch account, और branch account की खास बात क्या थी, branch account की खास बात क्या थी आपकी, कि sir, branch account के अंदर सारे opening balances आ जाते हैं, two balance, two balance, bd, एक बच्चे का doubt था, और बाकी समझ लेंगे, buy balance, cd, ये stock सारे balance, तो stock का balance, आपका 5000, stock दे रखा है आपको 5000, और एक सवाल ना, आपके मन में भी आएगा, कि stock कितने का है sir, 5000, एक आपके mind में सवाल आएगा, कि जो stock दे रखा है आपको 5000 रुपे, ये 5000 रुपे जो stock है, ये invoice price पे ये cost price पे, तो जब कुछ भी ना बोला हो, तो question में कह देता है, कि goods are invo प्राफिट जुड़ा होगा है, समझ रहे हो बात, अगर कहीं पे इसके bracket में, मानलो इसके bracket में लिख देता, cost, इसके bracket में cost, तो हमें क्या करना होता, हमें क्या करना होता, हम क्या करते, हम यहाँ पे ये 5000 नहीं लिख सकते थे, पहले इसमें हम profit को add करते, और फिर इस stock को दि तो आपने क्या करना है, सभी को invoice में convert करना है, जो पहले से किस पे है, cost पे है, clear, चलिए, अब देखतें आगे, stock दे रखा था सर, debtor दे रखा है, debtor लिख लिया, और सवाल में मजे की बात देखो, debtor account भी बोला है बनाने को, अगर debtor account बोला हुआ है बनाने को, तो very simple, हम debtor account बना लेते हैं, एक अलग से page पे debtor account बना लेते हैं, दो ही account तो बोले हैं, एक allowances वाला भी बच्चों ने बोला, सर, allowances वाला भी बता देना, बिल्कुल बता देंगे, allowances वाला भी, allowances, यह बना लिया हमने debtor account, debtor account, चलिए सर, allowances वाले की बात कर रहे थे, ठीक है, debtor का हमारा balance 2000 था, यहां तो लिखी लिया, यहां भी लिख लिएते हैं, टू बैलेंस BD, टू बैलेंस BD, कितने का, 2000, कितने थे, 2000, चलिए सर, आगे आजाते हैं, आगे क्या कहते हैं, आगे कहते हैं हमारा, furniture का balance है, petty cash का है, तो furniture, furniture कितना है, 1000, पैटी expense कितना है, petty expense, 200 रुपया, petty expense के बाद, insurance prepaid, तो यह भी तो assets है, यह भी तो assets है ने, prepaid, तो prepaid insurance कितने रुपए, 50 रुपए, ठीक है, इसके बाद salary due, अब ध्यान रखिए, जो salary due है, यह outstanding है, तो assets का opening balance इधर और liability का इधर, तो buy, opening, opening, salary, outstanding point, ध्यान रखने वाली बात है, मैं again कह रहा हूँ, कि assets का इधर BD, तो liability का इधर आ जाएगा, कितना है हमारा, 1000 रुपया, ठीक है, good sent to branch, 40,000, तो मैं इसे अलग color से लिख देता हूँ, good sent to branch, to good sent, good sent to branch, कितने, 40,000 रुपय, good sent to branch, 40,000, जी और क्या है, और हमारा है, good sent to branch के बाद cash sales, सर यहाँ पे cash sales, buy में आएगा, cash sales, buy में क्या आता है, हमारा remittance आता है, इस वाले point में तो, remittance, और यहाँ आएगा cash sales, मैं short में लिख सकता हूँ, कई बार, आप बस word को ध्यान दीजिए, sir cash sales कितने का है, 1000 रुपय का, cash sales, okay, 55,000, 55,000, ठीक है, cash sales के बाद, total sales, total sales 70,000, दिमाग लगाईए, अगर हमारा total sales 70,000 है, जिसमें 55,000 रुपय cash में है, तो जो बचेगा, जो बचा हमारा कितना, 15,000, यह कौन सा sales होगा, यह होगा हमारा, sir, credit sales, यह कौन सा sales होगा, इस पूरे account में credit sales का काम नहीं है, लेकिन हाँ, debtor में काम आएगा, क्या नाम आएगा आपका, credit sales, और credit sales कितना है हमारा, 15,000, समझ में आया आपको यह बात, यह बात clear है आपको, यहां तक point clear है, जिस topic में clear हो जाए, sir, जिस से कुछ बच्चे hand raise भी कर रहे थे, देखिए, यहां तक clear है आपको सारी बाते, चलिए, इसके बाद आ जाते हैं हम, इसके बाद आ जाते हैं, आगे हम, आगे next point पे, next point पे आ जाते है, cash receive from data, data से 16,000 मिला है, तो यहां पे आ जाएगा cash receive from data, कितने? 16,000 रुपे, और इसकी double entry भी हो जाएगी, cash और data से कितने का? 16,000 रुपे, चलिए, इसके बाद goods written by the branch, ब्रांच ने किया है, तो by return, क्या आएगा, sir, by return, by return, रिटन, कितने का return है, sir? 500 रुपे, goods return कितने का? 500 रुपे, by, इसके बाद कहता है, goods return by branch के बाद goods, returned by debtor, debtor ने रिटन किया, तो यहां debtor का return का कोई काम नहीं है, debtor का return, debtor में जाएगा, by return, कितने रुपए था, 200 रुपए, कितने रुपए था हमारा, 200 रुपए, ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं, सर कुछ खर्चे है, अब इन खर्चो को किसने दिया है, ये चेक करना होगा, क्या Head Office ने इस खर्चे को दिया है, या किसने दिया है, तो सवाल में कहता है इन खर्चों को goods written by branch, goods written by data, इसके बाद cash sent to branch, इसका मतलब sent to branch का मतलब sir, इस line से clear हो जाता है कि head office ने पैसे दिये हैं, ठेक है, तो कौन खर्चा कर रहा है, echo, तो यहाँ पे लिखेंगे हम, echo कर रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे, क्या-क्या है sir, rent, rent कित कितने का है, 3,600, rent के बाद salary, salary कितने का है, 10,200, 10,200, salary के बाद क्या है, petty cash, petty cash कितने है, 600 रुपए, petty cash हाला कि अलग लिखना चाहिए हमें, यह अलग ही कहानी होती है, हम अलग से इधर लिखेंगे, petty cash, petty cash, तो देखो, दो तरीके के जगे पे petty cash यूज होता है, अगर आपका हो debtor system, तो petty cash ऐसे करना है, जैसे हम कर रहे हैं, stock debtor system में तो petty cash का account बना के, वहाँ से क्या निकाल लेते हैं, अपन consume, और फिर put करते हैं हम उसके अंदर, चलिए sir, यहां तक आगे, कहता है, insurance up to date 2021, insurance up to date 2021, इसको समझते जून 21 की बात कर रहा है, insurance up to date, जून 21, अब हमारा 31 March 21 को ही account खतम हो गया, यानि sir, हमारा यह पूरा साल यहां तक था, एक चार दो हजार बीस, और सवाल में कहता है, आपका काम खतम हो जाता है, 31, 32, 21, यही तक खतम हो जाता है, लेकिन आपने insurance क्या करा, यहां से यहां तक का payment नहीं किया, इसके आगे भी चले गए आप, कब तक चले गए, 36, 2000, 21, यानि sir, इतना time period जो है, यह time period आपने extra paid कर र रखा है, extra, तो इसमें मजे की बात है, यही इसके अंदर trick है पूरे सवाल में, extra paid कर रखा है sir, कितना extra paid कर रखा है, अब देखो 400 रुपे, अब हमारा पुराना भी चल रहा था, तो पुराने को छोड़ो, हम 400 रुपे देखेंगे, हमने यहां 400 रुपे paid किया, अब 400 15 मेहने, तो 400 को हम divide कर देंगे 15 से, और हमारा तीन मेहने का extra है, तीन से multiply कर देंगे, तो क्या आता है, चेक करिए क्या आता है, 400 divided by 15 into में 3, sir, यह 80 रुपे आ गया, 80 रुपे यह 15 मेहने का है, यह एक बार देख लेते हैं, क्योंकि यहां पर annual word, एक चीजी, note देंगे, चलो, कोई दिक्कत नी, note देंगे, 80 रुपे आ गया, यानि, sir, 80 रुपे हमारा प्रिपेड है, तो यहां का insurance कितना बनेगा, यहां का insurance कितना बनेगा, insurance था हमारा 400 रुपे, insurance था हमारा, पैटिकेस क्या था, बताना amount एक बार, पैटिकेस क्या, 600, लिख दिया 600, insurance बनेगा, कितना insurance था, 400, उसमें से prepaid कितना है, 80, तो यहां पर जो आएगा, वो आएगा 320, ठीक है न, और balance cd जब लिखेंगे, तो prepaid insurance, prepaid insurance, sir, prepaid insurance कितना होगा, prepaid insurance हो जाएगा, हमारा 80 रुपे, 80 रुपे, समझ मैं आई बात आपको, क्योंकि prepaid अभी last year का है, इस साल का है, इस साल का closing assets हो जाएगा, तो सारे के सारे closing assets यहां एक एक करके लिखेंगे, जिसमें से prepaid insurance भी आ गया, sir, यह वाला prepaid insurance का कुछ नहीं करेंगे, किया, automatic आ गया यह, opening balance का था, यह आ गया हमारा, automatically, ठीक है, चलिए, कहता है, petty expense incurred by branch, यह petty खर्चे जो है, incurred किये, किसने, branch ने incurred किये, इसका मतलब sir, हमारे पास, starting में petty expense था, कितने रुपए का, 200 रुपए का, और head office ने हमें भेजा, 600 रुपए, तो हमारे pocket में कितने रुपए थे, 800 थे, और हमने खर्च-कर्च डाले, कितने खर्च-कर डाले, 500 रुपए, तो बचा कितना हमारे पास, 300 रुपए, balance बच गया, तो यहाँ पे लिखेंगे हम, petty expense, petty expense, कितना लिखने वाले हैं, 300 रुपए, पहले बताईए, समझ में आए नहीं आए, clear है, insurance वाला भी बताते है, insurance वाले में क्या कहता है, मैं यहाँ पे assumption ले रहाँ, हलाकि यहाँ पे दो सवाल के answer हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है, उसने कहा कि हमारा insurance इस तारीक तक है, तो सर, इसका मतलब साल जब हमारा यहाँ खतम है, तो इसके आगे जितना भी payment करोगे, वो रहे आपने बीच में कराया होगा, तो बारा महिने का, तो इसका एक answer ये भी हो सकता है, divided by बारा into में तीन, सो रुपे का prepaid हो सकता है, ये answer भी बन सकता है, लेकिन यहाँ पे clarity नहीं है सवाल में कहीं भी, सवाल में बस बोलता है, कि जो insurance है, वो insurance paid हमने किया है, up to June, ये तो नही नहीं बोला कि इस तारिक से लेके इस तारिक तक, तो हमारी मर्जी है, हम पंदरा महिने का मान ले, हमारी मर्जी है, हम बारा महिने का मान ले, दोनों ही condition में note देंगे, कि इस insurance का इतना tenure है, तो हमारा सवाल एकदम ठीक हो जाएगा, ठीक है, closing stock क्याता है, तो sir, stock कितने का है सर, stock है हमारा, 3000 रुपे, लिखते जाते हैं फटाफट, depreciation furniture, अब देखते हैं, stock हो गया, debtor, हो गया debtor, नहीं हुआ, debtor तो निकलेगा भी, debtor पीछे से निकालते हैं, debtor आजएए, debtor निकालते हैं, buy balance, buy balance, cd, sir, debtor निकलेगा क्या, बिलकुल निकलेगा, 17,000, और इधर भी कितना आएगा, 17,000, 16,200 माइनस करेंगा, 17,000 में से तो कितना आजाएगा, 800 रुपे, निकलेगा है, लोजी debtor, debtor कितना आगया, 800, समझ मैं, debtor कैसे है, 800 हमारा, ठीक है, इसके बाद, debtor भी हो गया, furniture, कहता है, furniture पे 20% depreciation, तो furniture अगर मैं यहां लिखू, 1000 पे 20%, तो ये भी कि लिखेगा, 800, कैसे सर, 1000 में 200 रुपे, माइनस कर देंगे, इसके बाद, petty expense भी लिख चुके है, prepaid भी हो चुका है, हमारा, यान, हां, क्या रहे गया, अच्छा, यहां तक सारा हो गया, clear है, यहां तक, अब loading निकालने का काम होगा, कहता है, sales पे ही 20% है, तो बस direct direct निकालना है, loading, loading मैं हरे pen से निकाल देता हूँ, तो by loading, ऐसे भी लिख सकते हैं, loading, किस किस पे पे, opening stock पे, 5000 का 20%, 1000, और किस पे, good cent पे, good cent पे, good cent कितना है, चालिस, चालिस का कितना होगा, 8000, लोजी total आगया, 9000, और तो किसी पे loading निकलेगा नी, इधर से देख लेते हैं, loading, इधर से देख लेते हैं, loading, क्या होने वाला है, आउट्सेंडिंग सेलरी तो यही रहे गया, remittance, इस पे भी loading नहीं होगा, इस पे भी नहीं होगा, इस पे भी नहीं होगा, return, return पे होगा, to loading, to loading, किस पे सर, return पे, कितने रुपए आएगा, 100 रुपए आएगा, return के बाद इस पे तो होना ही नहीं होना ही नहीं होना ही, stock पे, क्याएगा, loading, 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 stock पे आएगा, stock पे कितना आजाएगा, हमारा, 600, यहां तक समझ में आ गया, इसको थोड़ा सार्जिस्ट कर देते हैं, ताकि हम कर पाएं, चलिए सर, यहां तक हो गया, यहां से निकालेंगे, फटा फट से क्या, profit, debtor account close होई गया, तो calculate कर लेते हैं, क्या क्या बनता है, क्या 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 बनता है, 5000, 2000, 1250, 8250, यहां पर total कर लेते हैं, 3700, 10200, 13800, सर, यहां पर total कर लेते हैं, 71, कि चलिए, और तो कुछ नहीं रहा, कि सेलरी से related कोई बात है, 86, 86, टू सर्प्लस, माइनस करते थे हैं, 8250, माइनस 40,000, माइनस 3200, माइनस 600, माइनस 100, माइनस 600, 22810, बुक का आंसर बताईए, कुछ फरक आएगा इसमें, अब यहां पर नोट डालेंगे, कुछ, जिस नोट को डालने के बाद, इस फरक का कोई महत्व नहीं रह जाएगा, बताईए आंसर, 700, 750 है न, 810, और हम इधर माइनस करेंगे, और इधर प्लस करेंगे, माइनस, 22, 750, 60 रुपे का, 60 रुपे यानि 20, 20, 40, 60 रुपे का फरक, 60 का तो नहीं आना चीए, आप प्रिपेड इंसॉरेंस देखें क्या है, 100 दे रखा है, यानि यहां 100 आ जाएगा, तो 20 इधर से बढ़ जाएगा, और इधर कितना घट जाएगा हमारा, 20 और घट जाएगा, हाँ, ठीक है, 60 का फरक आ जाएगा हमारा, ठीक है, तो नोट क्या दे रहे हैं हम, वी अज्यूम, प्रिपेड, इंसॉरेंस, विल बी, टेकन फ्रॉम, 14, 2020, यानि हमने माना, कि इंसॉरेंस हमने कब लिया, 2020 में, आपके किताब का अंसर, exactly same आजाएगा, जब आप यहाँ पे क्या कर देंगे, 100, और यहाँ पे इसके जगहें पे क्या कर देंगे, 300, सौझवाई बात आपको, तो यहां से 100 करेंगे तो मैं टोटल भी कर देता हूं किताब की आंसर से लेकिन ऐसा नहीं है कि किताब में जो लिखा है वो अपने अजंशन है उनके 20 प्लस हो जाएगा और यहां पे कि चालिस माइनस हो जाएगा कि माइनस चालिस हो जाएगा कितना बताया था आपने आंसर 22 800 नहीं 810 में यह लिख लेता हूं यहां पे माइनस हो जाएगा तो यह बीस प्लस होगा प्रॉफिट बढ़ जाएगा पीस से कि माइनस चालिस है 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 साथ सो दस है साथ सो पचास है है फिर तो कोई गरबड़ी है किसी की लोडिंग रह गए निकाल नहीं है कि साथ गलत है कि तीन सो चालिस इंस्वरेंस कि बच्चे कह रहे हैं सर इंस्वरेंस तीन सो कि सर आपने क्लोजिंग आउट सिंडिंग सेलरी कहां कंसिडर किया ओके ठीक है इसमें कुछ ना हमारे अजंशन है इस अजंशन के विजह से बच्चे परिशान भी हो रहे हैं मैं एक बार वो क्लियर कर दूँ आपके पास है बुक लिखाए बुक के आंसर को खिलियर कर दूँ क्या क्या जंशन से जो मैंने जंशन लिया है सवाल नंबर 19 पहला हमारा प्रीपेड इंसॉरेंस जिसकी वज़े से फरक आएगा कि करेक्ट किसकी नहीं वो उसके कोडिंग कर लिए होगा ना बस इंसॉरेंस का ही है और हाला कि प्रीपेड इंसॉरेंस ओपनिंग एड हो चुका है ठीक है चलिए नहीं यह बिल्कुल उसने जो इंसॉरेंस है ना बच्चे कहरें सर यहां पर इंसॉरेंस ना चार सो ही आएगा यानि ओपनिंग में कुछ था क्या पचास पचास के बाद अगर देखा जाए तो पचास और था चार सो और प्रीपेड सो पचास चार सो नहीं रहने दीजिए आप कंफ्यूस हो जाएंगे अभी फिलाल के लिए आप इसको यह मानिए बुक के अंदर क्य हमारा देखिए हम क्या मान रहें कि बुक में इहां इस बुक वालों ने माना है कि इस अमारा 12 महीने का तो उनका प्रीपेड यह निकल गया सौर रुपे एक तो यह दिख रहा होगा दूसरा आप जब डेविट साइड में देखेंगे तो डेविट साइड में 400 रुपे का देखा है 400 रुपे का इंस्वरेंस ओके 400 का पूरा इंस्वरेंस अगा ठीक करे रहे हैं एक एर्र मेरा भी एक ऐसा नहीं बुक्वालों यहां पर फो यहां पर जो आएगा वह चार सो आएगा अब प्रॉफट दुमारा सर ऐसा क्यों prepaid क्यों नहीं minus किया अब ध्यान देना इस चीज को मैं समझाता हूं इस चीज को मैं समझाता हूं यह मानलो account है हमारा और यह हमारा prepaid prepaid insurance account है correct यहाँ पर क्या आएगा क्योंकि यह assets है तो two balance BD आजाएगा है ना और BD देखा जाए तो 50 था अब जितना ज्यादा prepaid होगा वो बढ़ेगा तो इधर आजाएगा जितना insurance हम देते जाएंगे इधर आएगा और buy side में क्या आएगा balance balance CD आजाएगा तो हमने two insurance किया sir two insurance किया कितने का 400 रुपे का तो कितने total होगे 450 अब 450 में closing आप बोल रहे हो कि सर आप बोल रहे हो 80 है तो आपने use कितना किया होगा use कितना किया होगा 450 में से 80 माइनस करिए कितने 370 यूज किया है ठीक है अगर आप इसको मानते हैं कि आपने 100 किया है तो कितना आएगा कितना आएगा 350 यही दोनों चीज़ आएगी अब देखिए आपने क्या करा इन दोनों को लिख दिया और इधर cd लिख दिया तो अगर आप इधर दोनों चीज़े लिख दो और इधर भी लिख दो तो जो डिफ्रेंस निकल के आएगा वह यूज वाला आ जाएगा तो इस अकाउंट को आप ध्यान से देखो मैंने बीडी भी लिख दिया और cd भी लिख दिया तो यहां पे हमें पूरे 400 रुपे लिखेंगे तो आटोमेटिकली डिफ्रेंस तो आई गया समझ रहे हो जैसे कि हम डेटर में बोला करते थे जैसे पैटी कैश पैटी कैश में देखो ओपनिंग इधर आ गया क्लोजिंग इधर आ गया और head office तो बीच का difference consume automatically इस account के अंदर reflect हो गया समझ रहे हो बात को के consume जो था reflect हो गया तो यह थोड़ा सा बस correction लगा देता हूं मैं 22,810 और जो मैंने 320 किया था पहले पहले कितना किया था 320 तो 80 और minus कर देते हैं 730 होगा और 30 रुपए का फरक वही वाला आ रहा है हमारा 22,730 जो हमारे note की विज़े से clear clear जो हमारे note के समीर आपको clear हो गया closing liability क्यों लेंगे क्योंकि हमारा opening तो ले लिया जरूरी थोड़ी न है कि closing में भी liability हो book वालोंने ले लिया हो तो उसको हम consider नहीं करते अगर जब तक नहीं बोलता closing liability के बारे में यह use हो गया न salary के साथ setup हो गया होगा कि क्लियर है कि आगे और कौन सा सवाल था आपका है कि सवाल कौन सा था इसके बाद डाउट में 15 एक पर दिखाओ book इसमें good sent cost तो इस पर IP बनाना पड़ेगा कैसे बनाओगे 50% cost तो इस पर 50% वापस एड़ कर दोगे बिल्कुल क्योंकि यह भी cost है और वो profit भी किस पर है cost पर है 50% एड़ करोगे 17 तो 17 एड़ करके वो बन जाएगा ठीक है